Sapna Chaudhary की 2018 के एक मामले में आज कोर्ट में पेशी हुई थी। हमारे साथ वकील हैं Sapna Chaudhary के, मोहम्मद रिजवान। पूछेंगे आगे की क्या कार्रवाई हुई। वकील साहब, आज पेशी हुई थी, क्या हुआ?
काफ़ी टाइम से पेंडिंग चल रहा था, आज बुला के अंतरिम बेल कर दी गई है। हो सकता हो जिस पार्टी ने केस किया था आपस में बात चल रही हो सकता हो कि कंप्रोमाइज़ हो जाए, वो केस खत्म हो जाए।
तो अभी क्या हुआ आज कोर्ट में?
आज तो अंतरिम बेल दे दी कोर्ट ने, टेम्परेरी बेल। अगर नहीं होगा तो परमानेंट हो जाएगी बाद में आगे। ये
तो आज पेशी हुई थी या Sapna Chaudhary ने सरेंडर किया था?
सरेंडर किया था अपने आप को। हाँ, कोर्ट में सरेंडर किया था उन्होंने।
तो अब आगे की डेट क्या है?
आगे की डेट अभी बताई नहीं कि वो शाम तक मिलेगी अभी। हम्म।
तो उसके बाद Sapna Chaudhary को दोबारा आना पड़ेगा यहाँ?
अगर कोर्ट कहेगी तो आना पड़ेगा, और वरना हो सकता हो मुश्किल है।
और कौन सी धाराओं में मुकदमा था?
चार सौ बीस और चार सौ छः।
तो Sapna Chaudhary के वकील मोहम्मद रिजवान हैं, उनका कहना है कि आशियाना थाने में 2018 अक्टूबर में दर्ज हुआ था और ये एक शो हुआ था, एक प्राइवेट कंपनी ने शो कराया था, लेकिन Sapna Chaudhary उस शो में नहीं पहुंच पाई थी, तो आयोजकों के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज हुआ था धोखाधड़ी का। चूंकि बहुत सारे लोगों ने ऑनलाइन टिकट खरीदे थे, बहुत सारे लोगों ने जो लाइन में लग के टिकट खरीदे थे, उसके बाद भी उनको शो देखने को नहीं मिला, शो निरस्त कर दिया गया। तब ये एफआईआर हुई थी और उस एफआईआर में कोर्ट ने Sapna Chaudhary के खिलाफ एक एनबीडब्ल्यू यानी गैर जमानती वारंट जारी किया था। उस वारंट को जब Sapna Chaudhary को भेजा गया, लेकिन वो कोर्ट में पेश नहीं हुई और आज उन्होंने यहाँ कोर्ट में सरेंडर किया। सरेंडर करने के बाद कोर्ट ने उसको जमानत पे जमानत दी है और साथ ही मुकदमे की सुनवाई के लिए अगली तारीख भी तय कर दी है। कैमरा सहयोगी प्रमोद के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, Lucknow.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।